Good morning students, welcome to Hindi class. Dear children, chapter eleven का ही Part-2 हम मौखिक से शुरू करते हैं। तो सोचिए और बताइए। क पाठ है बच्चों, अगर आप बल्लभ की जगह होते तो क्या करते? तो क्या करते बच्चे आप? पत्थर को हटा देते, यही करते ना बच्चे आप। फिर देखो, अगर आप बल्लभ की जगह होते तो क्या करते? तो क्या आंसर होगा हमारा? पत्थर को हटा देते। ख पाठ बच्चों, बल्लभ के दोस्तों के स्थान पर यदि आप होते तो क्या करते? तो क्या करते बच्चे आप? उसकी पत्थर हटाने में मदद करते। फिर सुनो उत्तर, उसकी पत्थर, प आधा त थ र, पत्थर हटाने में मदद करते। थर्ड घ पाठ बच्चों, बल्लभ को पत्थर हटाने में परेशानी क्यों हो रही थी? क्यों हो रही थी परेशानी बच्चों? पत्थर बहुत बड़ा होने के कारण। फिर बोलूँ मैं बच्चों, पत्थर बहुत बड़ा होने के कारण। अब आपको समझ आ गई होगी। अब आइए बच्चे लिखित पाठ में, ठीक है बच्चों। हमारा पहला प्रश्न है, दिए गए वाक्यों में हम इसको टिक क्रॉस नहीं बोलेंगे बच्चों, सही और गलत बोलेंगे, ठीक है। सही या गलत निशान लगाइए। क पार्ट, एक दिन बल्लभ दोस्तों के साथ बाजार जा रहा था। वो बाजार थोड़े जा रहा था, वो तो स्कूल में जा रहा था, इसलिए ये क्या है? गलत है। ख पार्ट, अध्यापक ने बल्लभ को शाबाश दी, दी ना जब उसने नेक काम किया, तो ये क्या आएगा? सही। आगे चलकर बल्लभ बापू नाम से मशहूर हुए। बापू नाम से नहीं मशहूर हुए, वो किसके नाम से मशहूर हुए? लौह पुरुष के नाम से मशहूर हुए। तो ये गलत है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, दिए गए प्रश्नों के उत्तर में सही निशान लगाइए। क पाठ है, किससे टकराकर बल्लभ के घुटने से खून निकलने लगा? पत्थर से, सड़क से, पेड़ से। तो सही उत्तर क्या है? पत्थर से। बल्लभ आगे चलकर किस नाम से मशहूर हुआ? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या लौह पुरुष? तो क्या आंसर सही होगा हमारा? लौह पुरुष। लौह पुरुष क्या आता है? Iron man. अब आ जाओ प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क पाठ, बल्लभ ने सड़क के बीच से पत्थर क्यों हटाया? तो बच्चों क्यों हटाया? उत्तर है हमारा, बल्लभ ने सड़क के बीच से पत्थर इसलिए हटाया ताकि, ये शब्द क्या है? ताकि किसी दूसरे को उसकी तरह चोट ना लगे। ख पाठ है, अध्यापक ने सारी घटना सुनकर बल्लभ से क्या कहा? तो बच्चों उत्तर क्या है? अध्यापक ने कहा कि बल्लभ तुमने बहुत अच्छा, अ आधा च श को आ, अच्छा काम किया है। एक दिन तुम देश का नाम रोशन करोगे। अब बच्चों पाठ से आगे क पाठ, बल्लभ के पत्थर हटाने वाले काम से आपने क्या सीखा? क्या सीखा बच्चों? उत्तर, हमें दूसरों की भलाई के बारे में भी सोचना चाहिए। ख पाठ, बालक बल्लभ का पूरा नाम पता करके लिखिए। पूरा नाम क्या था बच्चों? सरदार वल्लभ भाई पटेल। फिर सुनो, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो जी बच्चों आपने अपनी नोटबुक पे सुंदर सुंदर लिखना है और इसको लर्न भी करना है। इसी के साथ धन्यवाद।